इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. ट्रिवोलिब फोर्ट एक टैबलेट इयार मधुमेह विरोधी दवाओं के नाम से जाने वाली दवाओं की एक श्रेनी से संबंध रखता है. यह वयसकों में टाइब दो मधुमेह मिलिटस के इलाज के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं का एक सयोजन है. यह मधुमेह वाले लोगों में रक्ट शरकरा के स्तर को नियंत्रत करने में मदद करता है. ट्रिवोलिब फोट एक टैबलेट इयार को खाने के साथ ही लेना चाहिए. सबसे अधिक लाब पाने के लिए इसे नियमित रूप से प्रतीक दिन एक ही समय पर लें. आपका डॉक्टर टै करेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर आपके रक्ट शरकरा के स्तर के अनुसार काम करने के तरीके के अनुसार बदल सकती है. भले ही आपको अच्छा लगे या आपका ब्लड शुकर लेवल नियंत्रित हो इस दवा को लेते रहें. यदि आप अपने चिकित्सक से परामर्ष के बिना इसे रोक देते हैं, तो आपके रक्ट शरकरा का स्तर बढ़ सकता है और आपको गुर्दे की क्षती, अंधापन, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान का खत्रा हो सकता है. याद रखे कि यह एक उपचार कारेक्रम का केवल एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थाहार, नियमित व्यायाम और आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए. आपकी जीवनशेली मधुमे को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है. ट्रिवोलिब फोट एक टैबलेटी यार का सबसे आम दुश प्रभाव निम्न रक्ट शरकरा का स्तर, यानी की हाइपोग्लाइसीमिया है. सुनिश्चित करें कि आप निम्न रक्ट शरकरा के स्तर के लक्षनों को पहचानते हैं, जैसे पसीना, चक्कराना, सिर्दर्द और कपकंपी और इससे निपटना जानते हैं. इसे रोकने के लिए नियमित भोजन करना महत्वपूर्ण है और हमेशा अपने साथ ग्लूकोज का एक तेज अभिनेस रोट जैसे शरकरा युक भोजन या फलों का रस रखना चाहिए. शराब पीने से आपके निम्नरक्ट शरकरा के स्तर का खत्रा भी बढ़ सकता है और इससे बचना चाहिए. अन्य दुषप्रभाव जो इस दवा को लेने पर देखे जा सकते हैं, उनमें स्वाद में बदलाव, मतली, दस्थ, पेट दर्द, सिर्दर्द, एडिमा, यानि की सूजन, धुंदली द्रिष्टी, हड़ी का फ्रैक्चर और उपरीश वसन पत के संक्रमन शामिल हैं. कुछ लोगों को लग सकता है कि उन्होंने इस दवा से वजन बढ़ाया है. यदि आपको टाइप एक डाइबिटीज मेलिटिस है, यदि आपको डाइबिटिक कीटो एसिडोसिस, यानि की आपके रक्त में एसिद का उच्चस्तर है, या यदि आपको किड्नी या लीव की गंभीर बीमारी है, तो आपको इसे नहीं लेना चाहिए. इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको कभी हृदे रोग हुआ है. ये उप्युक नहीं हो सकता है. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने रक्त शरकरा के स्तर की नियमित रूप से जांच की जानी चाहिए और आपका डॉक्टर आपके रक्त कोशिकाओं की संख्या और यकृत के कारे की निगरानी के लिए रक्त परीक्षन की सलाह भी दे सकता है. वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.